मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में मंगल, बुध, शुक्र और शनि की युति हो, यानी कि आपकी जन्म कुंडली में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में मंगल, बुध, शुक्र और शनि एक साथ बैठे हों, तो ऐसा व्यक्ति हृष्ट-पुष्ट शरीर वाला होगा, यानी कि शारीरिक रूप से बलवान होगा। ऐसा व्यक्ति दो परिवारों के द्वारा पालित होता है अथवा ऐसे व्यक्ति को दो परिवारों का प्रेम मिलता है। कभी-कभी ये लोग किसी एक माता से जन्म लेते हैं और दूसरी माता के द्वारा पालित होते हैं, अथवा किसी एक पिता से जन्म लेते हैं और दूसरे पिता के द्वारा पालित होते हैं, अथवा कोई इनके सगे संबंधी या फिर कोई इनके रिश्तेदार इनको पालते पोसते हैं और इनको बड़ा करते हैं। ये लोग मजबूत शरीर वाले होते हैं और लड़ाई झगड़े में आगे रहने वाले होते हैं। ये लोग पराक्रमी और निडर स्वभाव के होते हैं, साहसी होते हैं। ये लोग डरते नहीं हैं जल्दी किसी से, यानी कि सामने कोई कितना भी बड़ा व्यक्ति खड़ा हो लेकिन इनको डर नहीं लगता, उससे भय नहीं लगता। ये निडर होकर के अपनी बात कहने वाले होते हैं और यदि किसी का विरोध करना हो तो निडर होकर के विरोध भी करते हैं। ये लोग समाज में लोगों की सहायता करने वाले होते हैं और समाज में सम्मानित भी होते हैं। ये लोग प्रसिद्ध होते हैं, ख्याति प्राप्त होते हैं, यानी कि इनके नाम से इनके परिवार को जाना जाता है। और कभी-कभी ये लोग अपने प्रांत में या फिर अपने समाज में बहुत ज़्यादा नाम कमाने वाले व्यक्ति होते हैं। ये लोग जानवरों से प्रेम करने वाले होते हैं और विशेषकर पालतू जानवरों से प्रेम करने वाले होते हैं। ये लोग घर में कुत्ता आदि पालने के शौकीन होते हैं। ये लोग कुत्ता, बिल्ली और भी जो पालतू जानवर होते हैं उनको ये लोग पालने के शौकीन होते हैं। ये लोग पहलवानी में अथवा खेल कूद में, स्पोर्ट आदि में बहुत रुचि रखते हैं और ये लोग पहलवानी में अथवा किसी खेल कूद में, स्पोर्ट आदि में भाग भी लेते हैं, यानी कि उसका हिस्सा भी बनते हैं। ये लोग बोलने में निपुण होते हैं और अच्छा बोलने वाले होते हैं। कभी-कभी ये लोग व्यंग्यात्मक बातें भी करते हैं, लेकिन इनकी बातें लोगों को अच्छी लगती हैं।
इन लोगों को आर्थिक रूप से परेशानी होती है, यानी कि अर्थ से संबंधित, पैसे से संबंधित परेशानी होती है और पैसे कमाने में भी दिक्कत होती है। कई बार इनको पैसे आते आते दिखते हैं लेकिन पैसे आते नहीं हैं, और कई बार पैसे आते आते भी रुक जाते हैं। जैसे किसी से पैसे मिलने वाले हैं तो उसने आज ही शाम को फ़ोन करके कहा कि नहीं अब आज नहीं, अब एक सप्ताह बाद देंगे। तो इस तरह का इनके साथ में होता रहता है और इनके काम भी बनते बनते रुक जाते हैं। इनके परिवार में भी कलह और मतभेद का वातावरण रहता है, यानी कि परिवार में समस्याएं लगातार चली रहती हैं। कुछ एक समस्या खत्म हुई तो दूसरी शुरू हो गई, इस तरह से ये परेशान रहते हैं। लेकिन इनका जीवन साथी बहुत अच्छे स्वभाव का होता है और इनका जीवन साथी इनका सहयोग करने वाला होता है। लेकिन इनका जीवन साथी चिड़चिड़े और गुस्सैल स्वभाव का होता है। ये लोग दिखने में सुंदर होते हैं और इनका जीवन साथी भी दिखने में सुंदर होता है। ऐसे लोगों को पैसे के लेन देन में सतर्क रहना चाहिए, नहीं तो इनके साथ में धोखा हो सकता है। कई बार इन लोगों को पार्टनरशिप के व्यापार में भी परेशानी होती है, यानी कि पार्टनरशिप टूट जाती है अथवा पार्टनरशिप में मतभेद होते रहते हैं, या फिर इन लोगों को धोखा मिल जाता है। कई बार ये लोग बहुत ज़्यादा करीबी लोगों से ठगे जाते हैं। ये लोग कोई शौकीन मिजाज का नशा भी कर सकते हैं अथवा इन लोगों के जीवन में कोई ना कोई एक आदत ऐसी होती है जिसे ये छोड़ना चाहते हैं लेकिन छोड़ नहीं पाते हैं। इन लोगों के अपने कार्यक्षेत्र में परेशानी होती है, यानी कि कार्यक्षेत्र में थोड़े मतभेद आदि होते हैं, लेकिन कार्यक्षेत्र में इनको सम्मान भी मिलता है, यानी कि इनके साथ में काम करने वाले लोग इनका सम्मान करते हैं। मित्रों, मंगल, बुध, शुक्र और शनि की युति कुंडली में सामान्य फल देने वाली है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को शंकर जी की उपासना करनी चाहिए, निश्चित रूप से लाभ होगा।